Hi friends, welcome back to my channel Pushpalata kitchen. Pushpalata kitchen को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले जब भी मैं कोई न्यू रेसिपी डालूं। और जो वीडियो के नीचे लाइक का बटन होता है उसे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ गुजरात का फेमस ढोकला की रेसिपी, जो कि बहुत ही अच्छी बनती है और बहुत ही टेस्टी होती है। और आप कम ऑयल में इसको बना सकते हैं और ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं, स्नैक में खा सकते हैं, कभी भी खा सकते हैं। और अगर आप वेट लॉस कर रहे हैं तो भी इसको खा सकते हैं, क्योंकि इसमें ऑयल का यूज़ बहुत कम होता है। तो कैसे मैंने बनाया है इसको और उसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए वो मैं आपको बताऊंगी इस वीडियो में। अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो आपका बिल्कुल ढोकला स्पंजी बनेगा। तो ढोकला बनाने के लिए हमने लिया यहाँ पे दो बाउल बेसन और हाफ बाउल सूजी और वन बाउल कर्ड। ये रेशियो रखना है। अगर आपको कम बनाना है तो आप इसको आधा कर दीजिए, ज़्यादा बनाना है तो डबल कर लीजिए। ये रेशियो आपको रखना है। और इस कर्ड के अंदर हमको इसको अच्छे से मिला लेना है और उसके मिलाने के बाद हमें इस तरह का स्मूथ बैटर बना लेना है। स्मूथ बैटर जब हमारा हो जाएगा रेडी तो फिर उसके अंदर हम टेस्ट के अनुसार साल्ट ऐड करेंगे इसके अंदर। और इसके अंदर हम ऐड करेंगे हाफ स्पून बेक खाने वाला सोडा जो होता है वो ऐड करना है हमें इसके अंदर। तो ये खाने वाला सोडा मैंने लिया है और उसके बाद इसको हम चला लेंगे अच्छे से। इसके बाद यहाँ पे हमें ऐड करना है ग्रेट किया हुआ जिंजर। तो यहाँ पे मैंने जिंजर लिया है और आप चिली को भी चॉप करके यहाँ डाल सकते हैं, क्योंकि बच्चों को लिए बना रही हूँ तो वो चिली नहीं खाते तो मैंने नहीं डाला है, लेकिन आप डालेंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और यहाँ पे मैंने जो आ, हमारा ढोकला बनाने का प्लेट है उसको मैंने ग्रीस कर लिया है अच्छे से। इसको हमें अच्छे से ग्रीस कर लेना है। अब जो बैटर मैंने रेडी किया है वो इसमें मैं डाल दूंगी, बाकी और कुछ नहीं करना है। तो यहाँ पे दो मैंने प्लेट में डाल लिया है। अब इसको मैंने यहाँ पे स्टीम करने के लिए रख दिया है। अब हम इसको लगभग 15 मिनट लगता है इसको स्टीम होने में। अब हम चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने चेक कर लिया है और अच्छे से हो गया है। तो ठंडा होने के बाद इसको कट करना है, तुरंत तुरंत कट नहीं करना है। और आप शेप कोई सा भी दे सकते हैं। और इसमें मैंने यहाँ पे बर्फ़ी का शेप दिया है। तो इस तरह से कट करने के बाद फिर मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पे निकाल लेती हूँ और आप देख सकते हैं कितना अच्छा बना है और एकदम स्पंज भी बन, कितना अच्छा आया है, इतना सॉफ्ट है दबाने से भी आप देख सकते हैं।
तो ये बहुत ही अच्छा और बहुत ही सॉफ्ट बनता है। और उसके बाद आ, हमें क्या करना है, हम सारे अपने ढोकले को निकाल लेंगे। तो सारे ढोकले निकालने के बाद हम इसे रख लेंगे। और फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं एक चीज़ और बताना चाहती हूँ, अगर आप इस ढोकले को सुबह बनाना है और रात में इस बैटर को बना के आप रख दीजिए तो आपको सोडा डालने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही आपके ढोकले ऐसे बनेंगे। तो ऐसा भी कर सकते हैं आप। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई लिया है, उसमें डाला है मैंने राई, बहुत ज़रा से ऑयल ही हमने डाला है। इसमें हमने चॉप किए हुए ग्रीन चिली डाले हैं और इसके बाद हमने यहाँ पे इसको करी लीफ डाला है और इसको अच्छे से हमने चटका लिया है और हमारी जो राई है वो चटक जानी चाहिए अच्छे से। उसके बाद फिर हम यहाँ पे जो ढोकला हमने बनाया है उसको इसमें हम डाल देंगे, इसको फ्राई कर लेंगे इसके अंदर और हल्के हाथों से। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है और आपको इस तरह से हल्के हाथों से करना है ताकि हमारे जो ढोकले हैं वो टूटे नहीं, क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट हैं, टूट सकते हैं। तो आप इस तरह से, आप तो बिना तड़का लगाए भी इसे खा सकते हैं तो भी बहुत टेस्टी लगता है ये, लेकिन तड़का लगाएंगे तो और टेस्ट बढ़ जाएगा, दुगुना हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने सर्व कर लिया है, तो आप देख सकते हैं हमारे ढोकले बन चुके हैं और कितने टेस्टी बने हैं। तो आप एक बार इस तरह से बेसन सूजी ढोकला बना के देखिए, आपको ज़रूर पसंद आएंगे। अगर पसंद आते हैं तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए, फ्रेंड्स फैमिली में बनाइए और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए आपको कैसा लगा मेरा रेसिपी। मिलती हूँ फिर एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर दें और फ्रेंड्स लाइक कमेंट करना बिल्कुल ना भूला करें, क्योंकि हमें उससे मोटिवेशन मिलता है आगे और अच्छा रेसिपी लाने का। Thanks for watching, bye bye, stay home stay safe.